Hello everyone welcome back to our channel आज हम लेकाना है sweet potato की बहुत ही मज़ेदार सिर्या से भी जितनी खाने में tasty होती है जितनी मज़ेदार या नहीं होती है उतने ही कम टाइम में फटा फट से बनकर थेहर हो जाते हैं इनको बनाने के लिए बहुत साथ टाइम नहीं लगता है इस तरह से बनाएए खाएए वीडियो पसंद आजाएए इसको like and comment करती हैगा चैनल पर अगर आप नए है तो आपसे मेरी request है प्लीस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजे तो यहाँ पर हमने जगरगंदी ली है आप अपने हिसाब से जितनी भी ले सकते हो कैसे भी आप इसको काट सकते हो मैंने इस तरह से काट है उसकी बाद इसको फिर से हमने धूल कर पैन में डालेंगे और उसके बाद हमने एक ग्लास पानी डालना है और इसे अब हम वाइल कर लेंगे जब यह गळ जाएगी मतलब उबालना है इसको हमें और इतना उबालेंगे इतना को करेंगे जब इसको हम तोड़े तो यह असानी से तूट जाए और जैसे की आलो को हम वाइल करते हैं बिल्कुल बैसे ही अच्छे से भालने के बाद अगर आपको लगता है यहां पानी हम थोड़ा सा पकाएंगे इससे क्या होता है पानी बाद में खुश्क हो जाएगा और ये शिकर गंदी हलवा भी नहीं बनती है क्योंकि गुर्ड डालने से ये थोड़ा सा एट पन हो जाता है यानि टाइट होना शुरू हो जाती है तो हमने गुर्ड को पहले अच्छे से ध डालेगा वनना हमने हाँ एक बड़ा कब भरके गुर्ड लिया था और इसको डालने के बाद ये देखिए पूरा पानी में चैसे मेल्ट हो गया और हाई फ्लम पे फटा फट थोड़ी दिर हमने जब तक की गुर्ड मेल्ट नहीं हुआ तब तक हमने पकाया और उसके बाद दो फले में पूरा पानी खुश्ट करना है और अब ये देखिए एक दम पर्फिक बन कर तयार होगी है बहुत ही मज़ेदार सी एक बहुत जरूर ट्राइ करिएगा जब ये दीमी दीमी आज पर बनती है न तो अंदर तक इसका डेस्ट जाता है बहुत ही माज़े की ये ब